नमस्कार आप देखना श्टार्ट कर चुके हैं जीवन जीने की खला दोस्तों कुछ एक ओश्यधियां ऐसी होती हैं जिनका अगर आप सिंगल भी सेवन करें तो बहुत फायदा करते हैं पर खास बाती है कि उनको अगर कुछ ओश्यधियों के साथ मिक्स कर लिया जाए उनकी दालचिनी को जब आप दूद में मिला देते हैं तो क्या-क्या फायदे करती है साथी साथ किस मात्रा में कैसे मिलाना है आपको दूद में और किस टाइम पर सेवन करना है तो क्या-क्या स्वास्थे लाब आपको मिलेंगे यानि कि कौन-कौन सी बिमारियां दूर होंगी य इसलिए वीडियो को बिना स्किप किये हुए अंत तक जरूर देखिए और एक रुक्वेश्ट की प्लीज वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे वाटसब पे फेस्बुक पे फैमली मेंबर्स और दोस्तों के साथ ताकि उनको एक बहतर जानकारी मिले आईए सबसे पहले इसक जादा फायदा होता है इसका सेवन करने से गैस की समस्या से रहत मिल जाएगी और साथ ही साथ आपका पाचन भी दुरूस्त हो जाएगा और किसी को अगर इंसोमेनिया यानि की अनिद्रा की समस्या है तो वो जड़ से समाथ होगा अगर आपको रहत में नींद नहीं आती ह और आप बार बार करवटे बदलते रहते हैं तो दालचीनी वाला दूद पीजिए इसका सेवन करने से आपको बहुत ही सुकून भरी निंद आएगी दालचीनी में अमीनो एसीड होता है जो की शरीर में जाते ही दिमाग को शांत करने में हमारी मदद करता है इसके साथ ही इस से कंपाउंड पाये जाते हैं जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं दालचीनी वाला दूद खास तोर पर टाइप 2 डाइबिटीज के मरीजों के लिए काफी फायदे मंद होता है इसके अलावा यह इसकीन की समस्या को दूर करता है दालचीनी वाला दूद और शहद मिला लीजिए इसे अपनी स्केल्प पर लगाईए और थोड़ी देर चोड़ दीजिए 15 मिनर तक जब यह सूख जाये तो ठंडे पानी से आराम से धो लीजिए इससे बालों की चमक बढ़ जाती है और बाल पोशन से भरपूर हो जाते हैं और मजबूत हो होती है उसको ठीक किया जा सकता है अगर नहीं है तो वो नहीं होगा दालचीनी में फाइबर कैलिश्यम और मैगनीज जैसे ततो पाये जाते हैं जो की हड्यों को मजबूत करने में मदद करते हैं इसलिए इससे गठिया से संबंधित समस्याएं भी दूर हो जाती हैं तो अ दालचीनी से जिसको एलर्जी है वो इस बात का ध्यान दखें कि वो इसका सेवन न करें अब एलर्जी का कैसे पता करेंगे आप डोक्टर से मिल सकते हैं या फिर बहुत कम मातरा में एक बार लेकर के सेवन कर लिजे और देख लिजे कि आपके शरीर पर कोई एलर्जी वग सेवन न करें अगर आपके एलर्जी की समस्या नहीं है इससे तो इसका सेवन कीजिए तो अब सवाल आता है कि कब सेवन करें रात में सेवन कीजिए सोने से आधा से एक घंटा पहले पी लिजे इस दूद को इसके बाद सो जाए आपको नींद मसता आएगी और आपकी हम इस चैनल के माध्यम से ले करके आते रहते हैं साथी साथ कमेंट करके जरूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो अंत तक आपने देखा इसलिए दिल से धन्यवाद आपका कोई सवाल है हेल्थ से रिलेटर लिख भेजिए हम उस टॉपिक पर वीडियो बना देंगे फिलाल भी डालेते हैं आज किस वीडियो से जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें धन्यवाद नमस्कार दोस्तों